जै गुरु जी, संगर जी, संगर जी, संगर जी, सथ संग, मैं मां मैं कई बार के दास्चुप्यां, मैं आपको कई बार बता चुका हूँ, कि संग की एहमियत क्या है, लेकिन गुरु जी की गृपा संग पर ऐसी है, जी बहुत सारे फोन आते हैं, आज नहीं, साल पहले नहीं, बहुत तेर से फोन आते हैं, सथ संग सुनते हैं संगत में, उसमें इतना कुछ कईयों को मिलता है, तरह तरह की जो कृपा उन पर आती है, तरह तरह की वो बताते हैं, सुनकर मन बड़ा फिर खुश होता है इस बात पर, कि गुरु जी जो करवाते हैं, जो खुद करते हैं, करन करामन अपे आप करन हारे हैं, करता हैं, तो जो वो करवाते हैं, जो करते हैं गुरु जी, कोई भी शंका नहीं रह जाती इसमें, देखकर संपूरन ही लगता है, है भी संपूरन लगता है, तबी लगता है जब संपूरन हो, लाल रंग कैसा है, देखने में ऐसा लगता है, वो तबी लगता है जब वो वैसा होता है, इसलिए, दुनिया मागती है, और कुछ मिले न मिले, सच्छन हमारे जोली में जरूर, नसीबों में जरूर आजे, जिनको सुवाद लग गया है, जिनको पता चल गया है, वो सच्छन को छोड़ते नहीं, ना छोड़ना चाहिए, एक बार की बात है, मुझे संगत में एक सर्जन वकील साथ है, मेरे को उन्होंने जोर देना शुरू किया कि हम रिशी केश साल में दो तीन बार जाते हैं, आपको साथ लेके जाना, मैंने कहा कि अंकल, मेरे इनलोज हैं रिशी केश में, मैं जाता ही रहता हूँ, अमर निकल गई है, पता नहीं कितनी बार गया हूँ, आप जायो, नहीं जी, आपको साथ लेके जाना है, का चलो, अगली बार चले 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 चलेंगे, अब की बार आप जाया हो एक दम से, मेरे को वैसे कुछ समझे नहीं आई उस बात की तो, मैंने उनको इनकार करने की कोशिश की, लेकिन उन्होंने जिद पकड़ लिए, जाना है तो आपको लेके जाना है, जब जिद हो ना अच्छे काम की कोई करता है, तो तरह तो उस पर गोर जरूर करना चाहिए, कि इसमें कोई कारण है, तो मेरे को कोई कारण बीच में समझ आया, तो मैंने फिर उनको हाँ कर देए, जो दिन बताया, हम उनके साथ दिल्ली से, कार से हम रिशी के रवाना होंगे हैं, वान परस्त आशर्म है वहां, गंगा के किनारे, रिशी के जाओ तो गंगा पार है, जहां लक्षमन जूला है वह उस तरफ, बहुत बड़ा आशर्म है, वहां रूम ही रूम है, कमरे ही कमरे हैं, चारहजार से उपर उनके कमरे हैं वहां, लोग जाते हैं, वहां रहते हैं, रिशी के घुमते हैं, धार्वक जगाओं के दर्शन करते हैं, अनद लेते हैं, उसी ख्याल से वह भी जाते थे, उसी ख्यार से हमें ले गए हम पहुंचे वहां तो रूम अलोट पहले उन्होंने करवाई हुए थे शमान रखा उन्होंने कहा कि चलो कुछ खान पान करते हैं फूख लगी है यहां पे अंदर ही एक कंटीन है बहुत स्वादिष्ट भोजन वहां पे बनता है और बड़ा ही स साफ सोथरा तरीके से बनाते हैं और खाने के लिए भी बड़ा साफ सोथरा तरीके से देते हैं चलो जी चले गए खाया वहां पे खाना खाके कंटीन से बाहर आए अब क्या प्रोग्राम है मैं उनकी तरफ देख रहा हूं कि अब आए हैं क्या प्रोग्राम है इन का आने का मकसद क्या है उन्होंने मेरे को कहा कि कमरे में बैठके क्या करना है चलो गंगाजी के किनारे चलते हैं यह बिल्कुल इस आश्रम के वो पीछे वाला गंगा की तरफ जो गेट है जब गेट से आप देखोगे ते आगे वो गंगा जी बैह रही हैं बहुत अच्छा वह सुन्दर वातावर्ण है यहां चलो ठीक है बैठके करना भी क्या है चलते हैं वहां से हम चल पड़ें बहुत सुन्दर वह पैसेज बना था जो पीछे गेट की तरफ को जा रहा है हम जा रहे हैं अचानक मेरे को एक आवाज आती है कलियर आवाज आई कोई मन का ख्याल नहीं कोई ऐसा नहीं कलियर आवाज आती है मैंने इधर देखा उधर देखा किसने बोला है को समझ नहीं आई इतने में फिर आवाज आती है तब मैं आवाज पहचान गया मैं कहा गुरुजी इधर देखा पीछे देखा उपर नीचे देखा सब गुरुजी कुछ दर्शन नहीं हुए ये एक हुकम था अब दर्शन की तरफ जोर देने के जरूरत नहीं अब है हुकम हुकम की पालना करना जरूर उस पे ध्यान देना आदत है में वो श्रूर से जब से गुरुजी के साथ रहा तो उनके हुकम मानने की आदत है सेवाई यही है जो हुकम करना है तोड़ते जाना वो करना जोविज घंटे का यही काम होता था हुकम की पालना करना मैं वहीं पर रुख गया था ये तीनों मेरी आंटी वो अंकल उनकी आंटी ये तीनों आ गया के चलते जा रहे हैं उन्होंने जब देखा कि मैं साथ नहीं हूं तो पीछे मुणके देखके वो अवाइद दी के ते क्या हो गया मैंने हाद से इशारा किया रुक जाओ लेफ्ट साइड पर एक उंची सी हैज थी उसके पीछे एक बिल्डिंग बनी हुई बिल्डिंग तो सारी वहां पर बिल्डिंग ही बनी पड़ी है रूम ही है लेकिन केदे त्यानार वेख इते ससंक कराना है मैं शुर से उनके ना एक एक वर्ड को ध्यान से देखता हूँ कि इसमें आवाज क्या है इसमें मतलब क्या है तो ध्यान से मैंने देखा मेरे राइट साइड पर दूर कमरे थे जो मेरे लेफ्ट साइड में था वो है जिके बिल्कुल ही पीछे था अब सोजी देने वाले भी आप ही है मैं समझ आई कि यहां कुछ पहले देखूं कि इत्थे सत्संकरवाना त्या नाड़ वेखला इत्थे सत्संकरवाना मैं पीछे मुड़ा तो अंकल मेरे को कहने लगे कहने लगे जो आप देख रहे हो न यहां सब कमरे ही कमरे हैं यहां हॉल कोई नहीं है मैंने उनकी बात सुने कि यहां तो कमरे ही कमरे हैं और यहां है नहीं तो मैं अपने धुन में अपनी उसी याद में कि गुरुजी का क्या हुकम है मैं उस तरफ चल पड़ा है जिके साथ साथ ऐसे गया तो राइट को रास्ता मुड़ा राइट मुड़ा इक गेट था खुला था गेट मैंने पुछ किया अंदर गया सामने एक चोटी सी कनौपी है में डोर है और उस पे ताला लगा हुआ है ताला देखके सोचने लग जगिया कि यहां मैं कैसे देखूं गुरुजी केंदे त्यानार बेख मैं कैसे देखूं राइट साइड में विंडो थी विल्डिंग की मैं एक विंडो से देखा बंद है आगे कर्टन है दूसरी से देखा तीसरी से देखा तो उसमें कर्टन नहीं लगा हुआ था तो मैंने गलास से देखा विंडो से देखा तो बहुत बड़ा हॉल है वो जतनी साइड की बिल्डिंग थी वो उतने साइड का हॉल ही था अब वो जिनके साथ गय उन्हों भी देखा वो देखके बड़ भर हरान हो गया हुआ देखते यह तो बहुत बड़ा हॉल है पेता भास जारी ओमर होगे मेरे को यहां आते मैंने कभी यह हॉल दिखा है नहीं सुना ही नहीं कभी मैंने कहा ये अभी नहीं बना है, है पहले का लेकिन गुरुजी ने, गुरुजी को सब पता है तब मैंने वहां खड़े होके उनसे बात करी मेरे को गुरुजी ने यहां बोल कर हुकम दिया है कि यहां सथसंग कराना है इसलिए मैं रुका हूँ और देख रहा हूँ कि यहां सथसंग कराना है तो जहां बोला है मेरे को वहीं कुछ है बाहर आए वहां से मैंने बोला इनका ओफिस कहां पे है यह हॉल कैसे मिलेगा कहते हैं हम जिदर जा रहे हैं गेर से पहले ही लेड़ साइड में आफिस है तो चलो वो मैंनेजर भी मेरे जानका हैं अच्छे चलो हम चलके बात कर दो हम आफिस गए मिस्टर शर्मा वहां की मैंनेजर है उनसे बात करी तो उन्होंने डायरी खोली कताब एक खोली जिसमें बुकिंग की सारी लिखी हुई हैं तो उसमें बाइस जनवरी दिन इतवार की डेट खाली पड़ी है हौली हाला कि वो तीन दिन के लिए कोई भी रेजिडिंशल रूम लोग कोई भी हौल लोग वो तीन दिन के लिए ही अलौड करते हैं चाहे आप एक दिन इस्तिमाल करो चाहे तीन दिन करो लेकर तीन दिन का पेकल हो एक दिन का नहीं देते हुआ उन्हों ने कहा जी हमारे मताबक तो तीन दिन के लिए हॉल मिलता है मगर जिन्हों ने ये तीन दिन के लिए बुक किया है उन्हों ने बोला हमें दो दिन के लिए चाहिए तो संडे का दिन खाली और क्या चाहिए चुटी वाला दिन है गुरुजी ने तो सारा ही सेटल करके रखा है वो जो दो दिन के लिए फंक्शन के लिए आए वो तीन दिन भी कर सकते है लेकिन गुरुजी ने तब से रचना रजी कि उनके दिमाग में डाला कि तो आपका काम दो दिन का है दो दिन में करो और चलो यहां से हमारा यहां साथ संगोना है उन्होंने वो दिन खाली रख दिया हमने फटा फटा अडवांस दे के देट बुक कर लिए डेट बुक कर लिए हम वहां पर वो दिन रुक गए अगले दिन नाश्टा किया मैंने उनको कहा मैं कर दिल्ली चलो वापस चलते कहते हैं रहे तीन दिन के लिए आए हैं तो जापे रुकेंगे तीन दिन के बाद जाना है मैं कर नहीं मैंने तो जाना है आप रुक जाओ हम मियां भी भी निकलते हैं वो बड़े हरान हुए कहते हैं ऐसा हुआ क्या हमें का हुआ कुछ नहीं बस वो अंदर से ही एक और हुकम था कि तेरा काम हो गया तो तो हुट चल वापस गुरुजी का ना मेरे साथ ऐसा ही रहता है जिस काम के लिए भेजा है जब भी वो काम होता है तो कहने तो तुरन तो वापस आजा कि शुरू से ऐसा रहा है काम हो गया तो केदे चलो वापस मैंने फिर उस दिन मैंने जय्द करी कि नहीं मैंने तो जाना है मैंने नहीं रुकना है आप रुको यहां पर हम निकल जाते हैं ऐसा ग्रू डॉग ड्राईवर को बोलो हमारे को बस्टेंड पे चोड़ तो हम बस म चले गया उनका मूड थोड़ा सा ओफ हो गया अगया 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 दस मिन्ट पर सोचने लग गये फिर उख कहते ठीक है भी हमने रुक के क्या करना हम भी चलते हैं नहीं आप रुको यहां हमारे को बास्टेंड चोड़ तक एन नहीं आपको ऐसे नहीं आपको छोड़ सकते हम भी वापस चलेंगे वहां से हम वापस आए किसी ने कोई बात नहीं करी मूड आफ हो गए सबके लेकर आपना तो मूड बड़ा खुश गुरुजी ने ऐसा हुकम किया है ऐसी कृपा बरसाई कि यहां रिशी केश में ससरा गुरुजी शरीर में होते हुए मेरे ससराल है वहां पर रिशी केश में उन्होंने दो तीन बार प्रोग्राम बनाया के चलो रिशी केश चलते हैं मैंने उतनी बार ही वहां पर अपने लोग से बास करके उनको सारा बताया के गुरुजी के साथ आना है और यहां कैसा प्रवंद चाहिए कैसी सफाई चाहिए कैसा सब कुछ चाहिए ये सारा प्रवंद जो करवा लेता था लेकिन आखिले के दिन आके बोलना गुरुजी ने अच्छा फिर चलागे माज़ उनकी नेकर वो बात मेरे को याद आने लगए तो वो याद करके गुरुजी ने मेरे को हुकम दिया कि यहाँ ससंग करना है तो हमारे लिए तो वैसा ही गुरुजी का आना होता है ससंग होता है तो वैसा ही गुरुजी का आना होता है जैसे आते हैं इसलिए मैं तो बड़ा खुश था कि रिशी केश में सत्संग करवा रहे हैं कभी सोचा भी नहीं था क्योंकि संगत एक भी नहीं थे रिशी केश में वापस चले गए मैंने चार लोगों की एक टीम सेट की जिसमें वो अपने मेरे सारे करीबी थे रोज का मिलना किसके घर में रहना ये ऐसा सम्मिल जूल के था हमने एक दिन टै किया कि चलो चलके बहां नई जगा है तो चलके चलके देखते हैं और हॉल को खुलवा के सारा देखके फिर वो उस पे कैसी सेटिंग करनी है और बहां सारा इंतिजाम कर गहां कहां करना है सो तीन दिन का पैकेज होता है चलो हम तीन दिन के लिए वहां चलते हैं चलके सारा इंतिजाम करके आते हम चले गए जिस गाड़ी में बैठा था वो बिलकुल नई गाड़ी थी काले रंग की बोल गया किस कमपने की बड़ी अच्छी लगशरी गाड़ी थी रास्ते में एक बैरियर आता है वहां पूछते हैं जी कहां से आये हो कहां जाना है तो पूछने लगए तो उन्होंने गाड़ी बंद करके न्यूटल में करके तो बात करी जब चलने लगे तो उन्होंने गाड़ी गेर में डाली तो जो कलच शोड़ा तो गाड़ी न चले इंजन चलता रहे लेकिन गाड़ी न चले पैडल फरी हो जाए कलच फरी हो गया चार-पांच बार नने देखा मैं भी देख रहा हूं कहते ही क्या हो गया नई गाड़ी है इसमें कोई प्रावलम नहीं आनी चाहिए तिनी महेंगी गाड़ी है इसमें अच्छी कमपनी की गाड़ी है हो क्या गया इसमें इतने में वो कहने लगे जी आप गाड़ी को जरा साइड में कर लो और कागज बागज सब लेके आ जो जो जी ये नई बात है कागज लेके आ जो गाड़ी नहीं चल रहे मदद की बजाए ये हमारे परेशानी बात में आ गए है खैर हमने उनकी बात जरूर सुनी लेकिन ध्यान गुरुजी की तरफ है तो मैंने अंकल को बोला मैं के अंकल बोलो जै गुरुजी केंदे जैगरु जी मैं कर जी डालो गेर में गाड़ी और चलाओ जैसे गाड़ी गेर में डाली कलच छोड़ा तो गाड़ी चल पड़ी हम वहाँ पहुंच गए मैंने अपने ब्रदन लौ को फोन किया हम ऐसे काम के लिए वान पर अस्ताश्र मा रहे हैं इतने ज़े पहुंचेंगे आप इतने जब फ्रेश हो जाएगे जब आवे रहे अजिन आज़ाना कि वहाँ तीन चार अर्यंच्मेंट करने हैं तो वहह आप से बात करेंगे और आपको साथ चलना कर्वरान परवंद करते हैं और ने बोला कि अच्छा तो थोड़ी देर बाद दो तिन घंटे बाद फिर फोन आता है कहने लगे कि मैंने एक इन्तियाम किया है मेरे जानने वाले हैं जहां आप आए हो बिल्कुल उसी आप के बजार में उनकी कपड़े की दुखान है ये नाम है उनका तो आप उनसे सारी बात कर लो वो सारा प्रबंद वहां बैठे ही करवा देंगे तो आपको आने जाने की परेशान होने की जूरत नहीं पड़ेगी जो वहां पहुंच गए रह शोकर चलो भी जिस काम के लिए आए हैं उस काम पे चलते हैं हम चले गए पैदली गए पीछे वारे गेट पे जो एक रोड है चोटी सी वो सारी आगे बजार ही बजार हैं पता किया के इनकी दुकान कौन सी है उनने बताया जी ये दुकान है हम चले गए जैसे मेरे को उनने देखा वो पहचान गए तो मोरे को बोले आओ जी आओ हम अंदर दुकान में चले के बैठ गए क्या पीओगे ने जी हम तो आए हैं फिर कंटीन में बैठके खा पी के हम जहाँ आए हैं चो खाना पीना कुछ नहीं है आपको मेरे ब्रदें ला ने बोला है कि कुछ इंतियाम करना है जहां सत्संग करना है उसके लिए आपके पास आएं जब तक बोले कि खाओ पीओगे ने मैं आपसे बात नहीं करूंगा अधुए उन्हें कॉफी मंगवाई कॉफी पी लिए फिर खाने के लिए खाना बोल दिया पेड़ तो मारा भरा हुआ है जी नहीं खाना खाया जाएगा नहीं वो बोले नहीं देखो यह सब खाया जाएगा आपको पता बनी चलेगा बड़ी देर बाद फरी हुए फिर बाद शुरू करी हाँ जी अब बताईए चा सिवा करूं कहा जी ऐसा है हमारे गुरुजी हैं मैंने गुरुजी के सुरूप के जेव पॉकर सिंगाल के दिसन कराए यह गुरुजी है हमारे यहां एक उनका ससंग रखना है वानपरस्त आश्रम में हौल अंदर है वहां ससंग करेंगे हम उने चार इंतिजाम चाहिए एक तो केटरिंग वाला चाहिए एक टेंट हाउस वाला चाहिए एक म्यूजिक सिस्ट्म वाला चाहिए और एक फलावरिस्ट चाहिए आपको पता है इन चारों चीजां की ज़रूत होती है उन्हों ने एक कागई निकाला उन्हों ने फिर फोन उठाया अपना मुबाइल निकाला एक फोन किया उसे बोलते हैं कहा है तू दस मिट में मेरे पास आजा दसरा निमपर लगाया कहा है तू दस मिट में मेरे पास आजा चारों को बोला कि दस मिट में मेरे पास आजा थोड़ी देर में एक आ गया, दूसरा आ गया, इसरा आ गया थोड़ी देर आखर लास्ट में या बाचीर कर रहें तो चौथा भी आ गया मैंने उनको एक बात बोली, कि लंगर जो है ना, ये हमारा मैन्यू है, हमारा हम लेके आए है, और धाई सो बंदे का लंगर चाहिए, क्योंकि सारी संगत दिल्ली से आनी है, यहां लोकल संगत हमारी नहीं है, उन्होंने मेरे को बोला कि मैं जानता हूँ, मेरे को पता है, आप तो नए हो, आपके गुरुजी को कभी सुना है नहीं मिले नहीं, आपको कैसे पता है, यहां मेरे को पता है, मैं जानता हूँ, चुर्ड, मैंने फिर भी अपना डैरी हमने निकाली, मिन्यों बताने लगे, कहते हैं जी, इसको बंद करके रख दो, मेरे को सब पता है, नहीं जी, आपको नहीं पता है, हमारे यहां गुरुजी के हर चीज जो है, थोड़ी सी बाकियों से डिफरेंट है, तो यहां मारे लंगर पी थोड़ा डिफरेंट होता है, इतने में वो जो केटरिंग वाड़ा तो उसे बात करने लगए, ओ भाई, यह ले कागज और यह पहन ले, लिख ले मेन्यूं, हम उस समय हरान हो गये, जब उन्होंने हमारे वाड़ा मेन्यूं 100% वैसे वही लिस्क लिखा दे, मैं हरान हो गया, मैंने फिर घौर से दिखा उनको, बंदा कौन है, यह सादू संक्त्य की धर्ती है, कोई हो सकता आरेती सिद्धी करी होगी यह पर नहीं, उनका चेरा कुछ और ही बोल रहा था, मैंने का जी, धाई सो बंदे का लंगर तियार करना जी, कितने पैसे लगेंगे इसके, वो बोलने लगें, वो बोले के दे जी, धाई सो का नहीं, आपने पांच सो बंदे का लंगर तियार करना है, साथ सो सोरी साथ सो बंदे का लंगर त्यार करना है और बारां सो बंदे में बटेगा मैं हस पड़ा मैं का बाई साथ साथ सो बंदे कहां से लाएंगे दिल्ली से आने हैं हमारे calculation के मताबक ज्यादा से ज्यादा डेड़ सो बंदा होगा तिन दूर से आना है काम का छोड़ के आना है वो गुरुजी के प्यारे ही आते हैं तो ऐसे उठके कोई नहीं आता आप चुपरिये जी आपको नहीं पता आप चुपरिये जी फिर उसको बोला साथ सो बंदे का खाना पढ़ेगा बारा सौ में पटेगा अब तू फटा पढ़ बेर को पैसे बता उसने कल्कुलेट करके उसने बोला जो भी खर्चा बोला उसने उसने बोला जी बात सुनो खाना देसी घी में बनना है अब गुरुजी का खाना देसी घी में बनता है शुदु से बनता है लंगरुल का देसी घी में होता है खाना बोला देसी घी में बनना है अब बड़ी स साफ सफाई से बनाना है, मटेरियल अच्छा होना चाहिए, फ्रेश और ऐसा ही गुरुजी साफ सफाई बड़ी पसाँ गुरुजी का लंगर जब आँटी मेरी बनाती थी तो चाहे सुवेरे किचन में सफाई करती थी लेकिन जब लंगर शुरू करना तो उसने पूरी किचन की सफाई करनी, तो फिर लंगर बनाना, ये गुरुजी का एक बोला हुआ असूर था, उसनों ने वही बात बोली, जो गुरुजी की मर्जी होती है, और उसने खोदी पैसे बताए, इतने पैसे आपको मिलेंगी, और ज्यादा बोलना नहीं, अपना ड्रॉर खोला, उसमें से उसने बीस हजार पैर निकाले, और उसको अडवास थमा दिया, मैं देखते हैं रह गया, दूसरा, हाँ भई, तो मेजिक सिस्टम का, और एक कैमरा मैन साथ चाहिए, उन्हें ने खोदी बोला, एक कैमरा मैन साथ चाहिए, बोल क्या लेगा स्पीकर, सिस्टम बहुत बढ़िया चाहिए, आवाद बड़ी सुन्दर चाहिए, और सिस्टम जाए थोड़ा लाउड में चलेगा, तो गुर्जी के सिस्टम में लाउड सिस्टम चलता है, उसने अपने पैसे बताने को रिकता ता चुपकर, चल तेर को इतने पैसे मिलें यह यह ले अडवांस, फलावरे शेक को बोला, इनके साथ जाओ, वहा हाल में सारा देखो, यह क्या करवाना चाहते हैं, उसके हसाब से पैसे तिर्कों मिलेंगे, पिर बार बें बोले, जो इनोंने काम बताना है न, वो इतने का काम होना है, इतने पैसे तेरे को मिलेंगे ये पकड़ तू भी अडवास जाके समय ले क्या क्या फूल लगाने कैसा कैसा करना है वह अडवास में हो से वह कोई बोले ही न कहते है ठीक है ठीक टेंट वाले को बोला आप इनके साथ जाओ जो जो वहां समान चाहिए वह समान लगा देना उसके भी पैसे तैय करती कहते है इतने पैसे ये लडवास टोटल पचासी हिजार प्यावदों ने दे दिया अडवास में अपने डॉर से निकाल निकाल लगी उचले गए मैंने हमने वह बैग से पैसे निकाले वह आणटी मारे साथ एक थी उनके पैसे उनके स्पुरत थे अगर दो जी पचासी हिजार इनको जिकाले कहने लगा जी नहीं मैं ते रहा हूं कहते जी नहीं बाद में ले लेंगे मैं कहते बाद का काम नहीं है यहां आप अभी ले लो मैं तो कहते हैं सारा टोटल बना लो सारे के सारे हम आपको दे देते हैं आप अपने बाद में अपने आप उनको देखे रहे ना कहते हैं नहीं देख लेंगे आप सासंग करो बाद में करेंगें मैं कर नहीं मैंने फिर क्या किया वो पैसे उनका ड्रॉर खोल के उसमें डाल दिया हम वहां से वापस आ गए अब क्या करना है कुछ नहीं करता है चलो आज का दिन रुखते हैं कल वापस चलते हैं वापस आ गए ससंट से पहले हम चार दन पहले हम वहां पहुंच गए सब को मैसेज कर दिये वहां पहुंच गए सारा गुरुजी ने ऐसा सेटिंग करवाई बहुत बढ़िया सेटिंग हो गई ससंग शुरू हो गया संगत सारी आ गए जितना हौल था सारे का सारा फुल हौल भर गए किंती तो नहीं की लेकिन बहुत बड़ा हौल था वो बड़े बड़े ससंग सौसाल में करते हैं पूरे का पूरा वो हाल भर गया शबद चल रहे हैं लास्ट में अब क्या हुआ जब मुंतर जाब से पहले मेरी आंटी मैं और अपने साथ बैठे हैं जो आंटी मेरे को धीरे से बोली कहती है गुरुजी आए है मैं का चुप कर जा ससंग में बोलना नहीं होता बाद में बात करेंगी है कहती ही सुनो तो सही ना बड़ा जरूरी है क्या है कहती ही गुरुजी आए मेरे पीछे से आके शोल्डर पकड़े और आके मेरे को बोलके ये गुरुजी कहते है इत्थे गुरुबानी आरती तब मेरे वाली आरती लगा नहीं है दो आरती अने गली है कहते हैं गुरुबानी वाली आरती तब मेरी आरती लगा नहीं है मैं सुनके बड़ा हरान हुआ कि गुर्बानी वाली आरती तो चलो वो गुरुजी लगवाते थे जिस तर मूढ डाना करना गुर्बानी वाली आरती लगाते तो गुरुजी की आरती सुना है कि गुरुजी की आरती है लेकर मारे पास है नहीं अब दिमाग चकरा गया मैंने फिर आंटी से पूछा मैं का देख तेरा वेहम है या तेरा कोई ख्याल है अंदर का कि यह यह बात सच मुझ है कहती है सच मुझ है गुरुजी ने मेरे को बोला कि मेरी इत्थे गुर्बानी आरती लगानी है ते मेरे वारी आरती लगानी है ते ये भी बोलके गहें, ये सुना है, मेरे को याद आया कि जब हम आये थे पहले तब भी गुरुजी ने बोलके बोला था, इत्थे ससंकरवाना है, त्या अन्नार वेखला, इत्थे ससंकरवाना है। गुरुजी, जो करवा रहे हो बहुत खूब सुरत है, मगर गुरुजी, ये दोनों आरती, अभी समय जो है, जादा से जादा, पंदरा मिनट का समय रह गया होगा, दस मिनट का समय रह गया होगा, जब वो मंतर जाब शुरूर है। तो गुरुजी ना तो हम गुर्बानी आर्थी लेके आये हैं, ना यहां किसी के पास होगी, ना जो आपवारी आर्थी है, ना हमने कभी वो लेकले है, हमारे को तो पता नहीं है, तो गुरुजी आपका हुकम है, तो गुरुजी फिर करवाना भी आपने है, फिर गुरुजी क्या करना है बताओ एकदम थोड़ा सा ध्यान उस तरफ ज्यादा चला गया कि क्या करना है गुरुजी का हुकम है हुकम की पाला तो करनी है मैं उठा जिल अंकल के ड्यूटी लगाई थी मियजिक सिस्टम पर मैं उनके पास बिया मैं क्या आपके लेप्टॉप में या आपके पास गुर्बानी आरती है मैं बोला जी कि नहीं गुरुजी की आरती है वो कहते जी यही तो लगती है गुरुजी की आरती मैं करने गुरुजी वाली आरती और है कहते नहीं मैं क्या करें क्या हुआ मैं क्या गुरुजी आके बोलके बोलके गए हैं कि ये दो आरती लगानी हैं, ये वाली आरती दो लगेंगी, अब क्या करें? कहते हो तो इसका अंतियाम तो अब हो नहीं सकता, मैं कि हाँ बजार गए तो बहुत दूर से ये समान मिलेगा, मिलता भी है कि नहीं, गुर्बानी आरती तो मिल जाएगी, लेकन वो समय पर आनी न हैं, इतने में जो हमारे साथ जो आंटी गई थी वो, वो आई, उनके पास सारा ये समान था, सीड़ी विगएरा बनाके लेके गए थे, ससंकी पूरी प्यार करके, और भी सीड़ी उन्होंने रखी थी, कोई जो रूत पड़े तो, बड़ा च्छेंतियाम को आंटी करती हैं तो किया, उन्होंने चक किया, थेला लिया, तो खोला, उसमें से सीड़ी विगएरा निकाली और आटदा सीड़ी पड़ी थी, तो वो निकाली, जब उन्होंने देखा कि दो सीड़ी ऐसी हैं, जो उनके पहचान की नहीं, उन्होंने कहा कि ये दो सीड़ी कौन सी हैं, बाक उनके प्रिंटेड थी वो टाइटल था उस पे पसा तो वो पलेन वाड़ी थी एक लगाई तो गुर्बानी आरती लैप्टॉप में मैंने बोला लगाओ देखो फटा फटा करो टाइम नहीं है जब एक लगाई उन्हों अंकल ने तो उन्होंने लिस्ट में पढ़ा कहते इस एक आरती तो आगई अब दूसरी लगाओ जी अब दूसरी लगाई उसमें ऐसा कुछ नहीं आया तो जब आउन करके देखा तो गुर्जी वाड़ी आरती हाँ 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 हा इसका इंतियाम आप कैसे नहीं है तो दे दिया है इंतियाम सारा हमारे आने जाने के इंतियाम हमारे खाने पीड़े के इंतियाम हमारे काम चलने के इंतियाम सारे इंतियाम तो गुरुजी ले करके रखे हुए एक एक इंतियाम एक पैर उठकर आगे चलना है तो वो भी इंति आरती दो यही आरती लगेंगी। उनने बोला ठीक है दी। फटा फटा आए फिर बैठ गये। मंतर जाप शुरू हो गया। मेरा ध्यान पढ़ा स्टेज के ओपर जो साइट टेवल थी। उसके साथ एक पॉलिथन का इतना बड़ा बैग एक पढ़ा है। अब देखो पढ़ा है तो पढ़ा है कब का पढ़ा है तो अशको क्या करना है लेकन खुरूजी की देखो लीला महमा देखो उनकी अंदर उन्होंने ख्याल डाला जब एख जाके। जब एक जाके ये बोलने की हुआई से नहीं अंदर से ख्याल कि देखो चिकी एगा उत्थे क्यों प्याई अंदर में ऐसा मेरे ख्याल आया मैं तुरंत उठा मैंने जाके देखा तो उसमें गुलाब के फूल के पैटल्स पड़े भरा हुआ उसी से इतने बड़े साइज गा ये तो हमने बोला ही नहीं हमने मुगवाए ही नहीं तो ये फूल वाला ये क्यों रखके चला गया चुरू पता कोई नहीं मैं वापस आया इतने में अंदर ख्याल आ गया फिर ख्याल दिया कि इसमें एक फूल परखा की लाइन होती है दुर्बानियार्टी में तो ये तो फूल परखा के लिए फिर पैटल्स पड़े हैं अहा अना दा गया ये चीज़ सारी देखे जब आरती शुरू हुई मैंने वो पॉली पैग जो था जो मैंने वो उठाया और किसी की ड्यूटी लगाई कि सब को थोड़े थोड़े ना ये पैटल सब के हाथ में दे दो तो कोई पूछेगा ना क्या करने हैं उनको गो ना जो स्टार्टिंग में जो करेंगे ना वही आप कर देना तीन चार तो की ड्यूटी लगाई उन्होंने फटा फट फट फूल को बांटने शुडू कर दिये वो सारे हरान हो गया कि इसको क्या करना है करने लगे जो करेंगे स्टार्टिंग से जो कर लेंगे आप भी वैसे कर लेंगे जब गुरबानी की ओर लाइन आई फूल बर्खा वाली तो मैंने गुरुजी के उपर फूल बर्खा करी तो देखके बाकियों ने करीब बाकी सब ने ऐसा महावल बना ऐसे फूल बरसे इतनी सारी संगसे वो मैं बड़ा हैरान हूँ इतनी दूर बारे आगे नहीं आसा है वहीं से फूल बरसा रहे हैं फूल देखो कैसे वहां आ रहे हैं वो पूरी की पूरी स्टेज वो पैटल से भर गी ऐसा खेल कभी इतने सा संफित गया देखे बड़े भी किये ऐसा खेल अनादवाडा नहीं देखा जो उस समय देखा क्या गुरुजी निकी क्रिपा क्यों गुरुजी सारे गरुजी खुली जगा में रेंकर्ड हॉल में गुरुजी ही सारे सासंगर रखवाते हैं लेकर बोल कर ये सासंगर रखवाया उसमें फिर कुछ और अननल की बात बढ़ गई थी फिर देखो उसमें हुआ क्या एक बहुत बजर्ग एक लेड़ी गुर्गाओं में रहती वो गुरुजी को नहीं जानती उसकी कोई सहली उसने बोला कि ऐसे ऐसे हमें एक सासंग पर जा रहे हैं रिशी के जाना है तो जा रहे हैं हम तो इस दिन को जा रहे हैं एक दो दिल पहले की बात होगी उसने बोला कि अच्छा मेरे को भी सास ले जाना सासंग देखो सियाने बंदे जो है न वो कहते सासंग सासंग है किसी भी धर्म का होए किसी माहफुर्शों का होए किसी गुरुओं का होए जो गुरुओं के मताबक जो समयदार हो गए हैं न वो एक ही समयदे हैं वो फर्क नहीं डालते हैं ये तुमारे गुरू का है, ये हमारे गुरू का है, वह ऐसा नहीं करता, उसे बोला, सत्संघ सत्संघ entonces, उन्हें पुली आप गुरु जाते हैं, हैं जाते हैं, कैसी बोला, झालओने पूर। किया था बस से जाना है उन्होंने बता दिया बस बैसे बात कराई कि आप जहां रहते हो पस थूड़ा सा आ अगे में रोड पर आ जाना वहां खड़े फोग ज़ाना था मूं आपको बहां से ले लेंगे और पौने पांच बजे आप वहां पे खड़े होगे, हम रुकेंगे नहीं, आप खड़े होगे तो आपको ले जाएंगे, वेट नहीं करेंगे, सबेरे पॉने पाने, उस आंटी की जाग खुली साड़े पांच बजे, उठी देखा, ओ, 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 ये तो लेट होगी मैं, बस पुमेली नहीं, मगर उस उसके अंदर एक गुरजी ने खलबली मचा के रख दे, जाना है तो जाना है, खलबली मचा के रख दे, उसे चैन ना आए, उसने आप ड्राइवर को फोन किया छे बजे, अभी आप, रिशी केश चलना है, वो आंटी रिशी केश पहुंगी, अपनी गाड़ी लेके, ड्रा सोगी वो आंटी, वो पहुंच पहुंगी, उसे पूरा ससंग अटेंड किया, उसको इतना अनंद आया, गुरजी का, इतना अनंद आया, कि ससंग जब पूरा हो गया, तो चलो खुशी में संगत थोड़ा सा नाच कर लेती है, तो गाने लगा दिये, तो नाच शुरू हो ग शुरू कर दिया, उसने को, इतना जबर्दस अनंद आया जी उसको, इतना जबर्दस अनंद आया, उतने जवानों के तरह उसने डांस किया, अब उसने शोर मचाना शुरू कर दिया, उची उची बोलने लग गई, क्या हो गया इसको भाई, अंटी क्या हुआ, मैंने में दोड़के आया भी ऐसा क्यों है क्या हुआ कि कहती मैं साइं बाबा की भगत हूं ये मेरी एक रिंग है इसमें साइं बाबा की मैंने फोटो बनवाई हुई कम से कम नहीं तो बहुत सालों से ये में कभी उतारती भी नहीं मगर इस पे उपर तस्वीर ये गुरुजी की तस्वीर बन गई है ये देख लो देखा तो सचमच गुरुजी की तस्वीर बनी हुई पूरी जैसे पूरी पिक्चर बना के फिट की हो कुछ क्या alguna ही कुछ कई बार होता है दर्षण देते हैं किसी चीज़ पे गुष जी अपने लूप में या किसी चीज़ में या चपाती में कई बार ऐसे होता है कि लगता है, गवर से देखो तो पता चलता है, हाँ ये तो गुरी जी का फेस है, वो तो कलरको जैसे पूरा उस साइज का बनाा के, तो ये देखो, ये उनका फेस बना गया, देखा हमने समने, समने देखा, ओ आंटी फिर नाची, ऐसे उचल उचल के नाची के हरान हो गए हमके कमाल कर दिए कई बार गुरुजी ऐसा ऐसा कुछ कर गए है बहुत सी ऐसी बाते हैं अनेक हैं मेरे को याज़ जब आती हैं बहुत सारी है ऐसा ऐसा गुरुजी कर जाते है कि किसी सोचड़े से भी ऐसा नहीं होना है सत्संग की एहमियत सबसे उंची ना होती तो गुरुजी कभी सत्संग ना करवाते आपके घरों में आपकी तरफ से यह कभी ना करवाते एहमियत पड़ी तो खुद उनोंने बोल के सत्संग करवाया फिर देखो आपने सुनी लिया है वो दो आर्कियों के इंतियाम खुद किया फूल पर्टर्स का इंतियाम खुद किया अंटी को देखो वहां से उठा के भेजा उसके अंदर जोर भर दिया कि जाना है वो कभी गुरुजी के बारे में सुना ही नहीं उसनी वो आगई वहां पर और उसकी जो रिंग में जो नाई बाबाजी की फोटो थी वो चेंज जो के गुरुजी की फोटो हो गई कौन करता है ऐसा अब आप समझेगा इससा संगो अगर दोबारा फिर सुनो उसमें सारी बातों को गौर से समझेगा आपको बहुत कुछ बातें उसमें से समझ जाएंगी बहुत सी समझ जाएंगी तो आज इतना कबूल करना पिर मारा एकल्पा करें पहर आएंगे जो गुरुजी बलॉाएंगे वो बोल जाएंगे कि सब उनका केल है किसको बलुआना है क्या बुद्वाना है किसे करवाना है क्या करवाना है सब उनका केल है हम कुछ नहीं कर सकते तो फिर में लेंगे जै गुरुजी